नमस्कार, मेरा नाम स्वाति है और आप देख रहे हैं Vindhya Times. Madhya Pradesh समेत देश भर में लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का मतदान जारी है। Madhya Pradesh में चौथे और अंतिम चरण में आठ लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है, जिसके कारण 16 जिलों में मतदान प्रक्रिया जारी है। इसी बीच धार जिले में लोकसभा चुनाव में ड्यूटी पर तैनात कर्मचारी की मौत की खबर सामने आई है। हम आपको बता दें कि Madhya Pradesh के धार जिले से बड़ी खबर सामने आई है, जहां लोकसभा चुनाव में कार्यरत कर्मचारी की हार्ट अटैक से मौत हो गई है। साइलेंट अटैक आने से कर्मचारी की मौत होना बताया जा रहा है। यह जानकारी जनजातीय कार्य विभाग के सहायक आयुक्त बृजकांत शुक्ला ने फोन पर दी है। धार के विकास खंड तिरला के बीओ सुमन वासने की रविवार देर रात घर पर हार्ट अटैक से मौत हो गई है। वे गंधवानी तहसील में कल ही मतदान वितरण सामग्री वितरित कर तिरला पहुंचे थे। आज भी उन्हें ड्यूटी पर जाना था, लेकिन देर रात करीब एक बजे साइलेंट अटैक आने की वजह से उनकी मौत हो गई। हम आपको बता दें कि mp में आज लोकसभा चुनाव के चौथे चरण की मतदान प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रदेश में आठ सीटों पर सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक मतदान होना है, जिसमें धार, उज्जैन, इंदौर, देवास, रतलाम, खरगोन, खंडवा और मंदसौर लोकसभा सीट शामिल है। इन सीटों पर कुल चौहत्तर उम्मीदवार मैदान में हैं, जिसमें उनहत्तर पुरुष और पांच महिला प्रत्याशी भी शामिल हैं।